Hi guys, welcome back to my channel it's beauty world Kanchan. कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। मैं भी एकदम अच्छी हूँ। आज मैं आप लोग के साथ अपने blouse collection शेयर करने जा रही हूँ और मैं ऐसे बैठी थी और सोची कि आप लोग के साथ अपने blouse collection शेयर किया जाए, क्योंकि बहुत ही लोग ये सोचते हैं कि अपने ब्लाउज को कैसा स्टिच करवाएं कि वो अलग लुक, उसका लुक अलग आए और कैसी साड़ी पहने और कैसा ब्लाउज पहने। तो इसीलिए मैं सोची कि अपने blouse collection आप लोग को शेयर करना चाहिए। और ये है मेरा पार्ट 1। अगर आप लोग को अच्छा लगेगा तो मैं इसका पार्ट 2 भी लेके आऊँगी। और अगर अब मैं आप लोग को यही प्रेफर करती हूँ कि अगर आप सिंपल साड़ी वियर कर रहे हो तो उसमें कुछ ब्लाउज अपना हैवी पहन सकते हो, डिजाइनर ब्लाउज पहन सकते हो। और अगर आप हैवी साड़ी वेयर कर रहे हो तो उसमें तो हल्का ब्लाउज भी चल जाएगा। जैसे हमारी सिल्क वगैरह की साड़ी होती है तो उसमें बहुत हम हैवी ब्लाउज हमको नहीं पहनना चाहिए। बट मैं साड़ी थोड़ा सा कम ही वेयर करती हूँ, तो मैं सोचती हूँ कि मेरा ब्लाउज कुछ अलग लुक दिखे ब्लाउज का। अगर मैं सिंपल साड़ी भी वेयर पहनती हूँ तो अपने ब्लाउज का लुक थोड़ा सा चेंज करवा लेती हूँ। और मैं इस बैठे बैठे सोचती रहती हूँ कि अपने ब्लाउज को कैसे स्टिच करा जाए कि वो अच्छा लगे। तो मैं सोची कि आप लोग के साथ अपना blouse collection शेयर करना चाहिए। चलिए तो मैं आप लोग को दिखाती हूँ अपना फर्स्ट ब्लाउज। ये मेरा फर्स्ट ब्लाउज मरून कलर का है। इसका नेक बोट नेक है और बोट नेक मुझे बहुत पसंद है। इसकी स्लीव्स मीडियम साइज, ये कोल्ड सोल्जर है, पहनने पे इसका लुक बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ स्लीव्स में बॉर्डर दी है वाइट। इसकी साड़ी बहुत प्यारी है। अगर मेरे पास इसकी पिक होगी तो मैं आप लोग के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और ये आगे से इन्होंने पाइपिंग लगवाई है मैंने। इसका बैक पोर्शन है तो एकदम सिंपल, लेकिन इसका लुक बहुत ही अच्छा आता है। वी नेक है, 3 बटन ऐड करवाई है। पीछे से मैंने इसको ओपन करवाया है, हुक्स दिए हैं। मैं पहले सोची कि इसमें साइड चैन ऐड करवाऊं, बट नहीं करवाई क्योंकि मुझे इसको आगे से और ये भी कट बनवाना था। अगर आप साइड चैन देते हो तो ब्लाउज आगे से सिंपल रहता है। देखिए, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। बहुत ही प्यारा ब्लाउज है। ब्लाउज को आप ब्लैक साड़ी के साथ, येलो साड़ी के साथ, रेड साड़ी के साथ वियर कर सकते हो, बहुत ही अच्छा लगेगा। चलिए देखते हैं अब सेकंड ब्लाउज। ये है मेरा सेकंड ब्लाउज येलो कलर का और इसका नेक भी मैंने बोर्ड बनवाया है। यहाँ पाइपिंग लगवाई है।
इसकी स्लीव्स हाफ बनवाई है मैंने, देखिए यहाँ बॉर्डर लगा है। पीछे से इसका नेक बोट नेक है, ये पीछे से भी बोट नेक है, बट इसकी डिजाइन इधर से देखिए, इसको आप कह सकते हो लीफ शेप में डिजाइन को। और यहाँ भी मैंने बटन ऐड करवाई है, ये जो है जो कि ये ओपन हो जाती है। और देखिए नीचे भी बटन ऐड करवाई है, ये भी आपकी तीनों बटन ओपन हो जाती है। हुक्स लगा है, 3 हुक्स है। ये बहुत ही प्यारा ब्लाउज है। इसकी साड़ी भी बहुत प्यारी है, 3 कलर में इसकी साड़ी है, red, yellow and beige colour. देखिए है तो एकदम सिंपल, बट ये पहनने में बहुत ही प्यारा लगता है। इसको भी मैंने साइड चैन नहीं करवाया है, बस ये बटन लगवाई है। इसको भी आप रेड साड़ी के साथ वियर कर सकते हो, ब्लैक साड़ी के साथ वियर कर सकते हो। वैसे भी आजकल तो कंट्रास्ट में ब्लाउज चल रहा है, तो बहुत ही अलग लुक आ जाता है, एकदम चेंज हो जाता है। आप देखते हैं अपना नेक्स्ट ब्लाउज। ये है मेरा थर्ड ब्लाउज। इसको मैंने अलग से कपड़ा लेके सिलवाया है कि मैं किसी भी साड़ी के साथ इसको वेयर कर सकूं। देखिए गोल्डन कलर का ये कपड़ा है और यहाँ मैंने ब्लैक नेट लेके बनवाया है। यहाँ पाइपिंग ऐड करवाई है। ये ब्लैक कलर का नेट है और इस नेट में फ्लावर बने हुए हैं। ठीक, और यहाँ इसको मैंने साइड चैन ऐड करवाई है इसमें। और यहाँ पे इन्होंने हुक दी है, जैसे लॉक हो जाए मेरा चैन, मेरी चैन खुले नहीं। 3/4 स्लीव्स है। स्लीव्स पे भी मैंने इसमें नेट बनवाया है। इसका बैक पोर्शन देखिए वी है, वी नेक है। और ये सॉरी, ये आप इसको थोड़ा अवॉइड करिए क्योंकि मैं आप लोग को दिखा रही थी तो ये मुझसे थोड़ा सा ये निकल गया। और ये सपोर्ट के लिए इन्होंने ये दिया था, इसको आप तो घर में भी स्टिच कर सकते हो, तो आप इसको थोड़ा सा अवॉइड करिएगा। देखिए पीछे से इसका नेक वी नेक है और सपोर्ट के लिए मैंने डोरी लगवा दी है इसमें। इसको आप किसी भी साड़ी के साथ वियर कर सकते हो, रेड साड़ी के साथ, ब्लैक साड़ी के साथ, क्योंकि गोल्डन कलर है तो किसी के साथ भी चल जाएगा। और ये पहनने पे एकदम अलग इसका लुक आता है। नेट है, इसका आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले सकते हो।
अब देखते हैं अपना नेक्स्ट ब्लाउज़। ये मेरा फोर्थ ब्लाउज और ये इस ब्लाउज की साड़ी थोड़ी मेरी सिंपल थी, जॉर्जेट की साड़ी थी, तो मैं इस ब्लाउज को थोड़ा सा अलग डिजाइन करवाई हूँ। ये आगे से तो मैंने इसको राउंड नेक ही दिया है और इसकी स्लीव भी हाफ है और आगे से तो एकदम सिंपल है देखने में, पर पीछे से मैं थोड़ा सा इसको चेंज करवा दी हूँ। देखिए एकदम कितना सुंदर है ये, इसका पीछे से इसका नेक, इसमें ये डिज़ाइन ऐड करवाई हूँ। ये सब मैंने अपने बुटीक से इसको अलग से ये सब डिज़ाइन बताई थी। बहुत ही सुंदर ब्लाउज़ है और ये लटकन मैंने इसमें लगवाया था क्योंकि कभी कभी लटकन भी बहुत ही प्यारा लगता है। ये कितने प्यारे लटकन है, बहुत ही सुंदर ब्लाउज़ है। इसको भी आप ग्रीन कलर की साड़ी, पर्पल कलर की साड़ी, गोल्डन कलर की साड़ी के साथ वियर कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि जिसमें जो आप साड़ी पहन रहे हो उसी का ब्लाउज़ वियर करो, कुछ अलग ब्लाउज़ चेंज करके वियर करोगे तो आपकी साड़ी का लुक एकदम चेंज हो जाता है। मैं तो ऐसे ही करती हूँ और आप लोग को भी यही प्रेफर करती हूँ कि अगर आप अपने साड़ी का लुक चेंज करना चाहते हो तो अपने blouse के डिज़ाइन को चेंज करिए। ये मेरा फिफ्थ और लास्ट ब्लाउज और ये ब्लाउज़ सिल्क की साड़ी का है और इस ब्लाउज को मैंने पहन के वीडियो भी बनाया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, आप ज़रूर देखिएगा। क्योंकि ये सिल्क साड़ी का है तो इसको मैंने बहुत ही हैवी नहीं बनवाया है। आगे से सिंपल बोट नेक है और ये आगे से भी एकदम सिंपल है। यहाँ मैंने इसमें साइड चैन ऐड करवाई है, जो कि यहाँ हुक लगवाया है और इसकी स्लीव भी एकदम सिंपल है, हाफ मीडियम साइज। पीछे से बट मैं थोड़ा सा डिजाइन इसमें अलग दे दी हूँ। देखिए यहाँ बटन लगा है जो कि ओपन नहीं होती है। इसकी नेक की डिजाइन देखिए, आप इसको कह सकते हो ऐसे पूर्व में। देखिए आप इसको क्या शेप दोगे, क्या नाम दोगे, मुझे तो डिजाइन का नाम नहीं समझ में आ रहा है। देखिए बट ये बहुत ही सुंदर लगता है पहनने में। सिल्क की साड़ी, पिंक कलर की साड़ी सिल्क की है जो इसकी एकदम सिंपल ब्लाउज बहुत ही अच्छा लगता है। इसको भी आप पिंक कलर की साड़ी के साथ, ऑरेंज कलर की साड़ी के साथ, ब्लैक कलर की साड़ी के साथ वियर कर सकते हो, बहुत अच्छा लगेगा पहनने में। ये था मेरा blouse collection part 1। Please आप लोग कमेंट्स बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा कि मेरे blouse collection आप लोग को कैसे लगे और मैं इस blouse collection का पार्ट 2 वीडियो भी ज़रूर लेके आऊँगी, कोशिश करूँगी। और अगर आप मेरे वीडियो पहली बार देख रहे हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन भी दबाना मत भूलिएगा। बाय।